हेलो दोस्तों, welcome to Veduauraa smart learning. तो मैं सूरज कुमार आपके साथ फिर से जुड़ चुका हूं मैथ्स के एक नए टॉपिक, एक नए सिलेबस के साथ। तो देखो, आज की जो मेरी बातें होने वाली है वो होने वाली है आपके fractions एंड डेसिमल, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर मैंने काफ़ी अच्छे से कवर किया इंटीजर्स, मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस भी करवाए, एक टेस्ट सीरीज भी उस पर आने वाला है मेरे ऐप पे, देख सकते हो जाके। वो टेस्ट सीरीज बहुत जल्द मैं लाने वाला हूँ। उस टेस्ट सीरीज में समझो क्या कि सब कुछ उसमें मेंशन होगा। आप टेस्ट दोगे, आपके मार्क्स वहाँ पे आएंगे, आप खुद को देखोगे कि आप कितना प्रिपेयर्ड हुए हो खुद के लिए। तो आज की बात fractions एंड डेसिमल में यदि मैं करूं तो देखो, यदि fractions की बात करूं दोस्त, देखो तो इस fractions का मतलब क्या होता है बता सकते हो? भिन्न, भिन्न, ये भिन्न क्या है? इसका हिंदी मीनिंग में ही इसका मतलब है ना कि भिन्न मतलब क्या, कि इसमें कॉम्बिनेशन कुछ और होगा। भिन्न मतलब क्या, अलग अलग, मतलब क्या कि इसमें दो चीजें या दो से ज्यादा चीजें दिखने वाली है। कि एक मतलब समझो कि मैं जैसे एक नंबर लिख रहा हूं थ्री, तो थ्री आपका क्या fraction है? Yes, this is a fraction because the denominator of this number is one. अब किसी भी fractions को fractions तब बोलेंगे जब उसका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर क्या हो, फिक्स्ड हो, कोई वैल्यू देता हो। तो यहां पर भी मैं वही बातें करने वाला हूं कि a combination of a combination of numerator, a combination of numerator and denominator, a combination of numerator and denominator which is written as P by Q। मतलब क्या कि एक ऐसा कॉम्बिनेशन जिसमें क्या आपका दो चीजें दिखता हो P by Q के फॉर्म में, जहां P, P आपका दिखाता हो न्यूमरेटर को और Q दिखाता हो आपका डिनोमिनेटर को। यही तो आपका fractions है ना। एक fractions की यदि मैं बात करूं तो जहां आपका क्या, where, where what, where P is equal to numerator न्यूमरेटर बोल सकते हो ना, and Q is equal to denominator. और किसी भी हालत में आपका Q zero नहीं होगा। एक बात समझो, हमेशा मैं इस बात को प्रायोरिटी देता हूं कि आपका जो डिनोमिनेटर है वो जीरो नहीं होता है। वजह क्या है इसके पीछे, कैसे समझेंगे कि ये जो डिनोमिनेटर है वो जीरो नहीं हो सकता है, यहां पर समझना। एंड ऑल्सो क्या एक लाइन और यहां कर, कर सकते हो आप कि where Q does not equal to zero. यही ना बात को समझना मैं क्या बोलने वाला हूं। एक समझो बात, जैसे मैं एग्जाम्पल की एक लेकर देखूं, ये इस जीरो को, ये जीरो बड़ा परेशान करता है आप लोग को ना। अभी समझो इस जीरो का मतलब क्या, एक मेरे पास नंबर है क्या, जीरो अपॉन फाइव, क्या है, जीरो अपॉन फाइव है, और एक मेरे पास नंबर है फाइव अपॉन जीरो। जरा बताना तो दोनों का जो वैल्यू होने वाला है वो क्या होने वाला है, सोच कर बताओ कि जीरो बाई फाइव है मतलब क्या कि आप जैसे ही न्यूमरेटर, मतलब मैंने क्या बताया ऊपर वाला पार्ट, डिनोमिनेटर मतलब मैंने मतलब मैंने बताया नीचे वाला पार्ट, अपर और बॉटम। तो बॉटम पार्ट में आपके फाइव है, यानी कि फाइव से आपको क्या डिवाइड करना है, किसको, जीरो को। मतलब जीरो आपका जो न्यूमरेटर होता है वो डिवाइडेंड का काम करता है, और जो डिनोमिनेटर होता है वो आपका डिवाइजर का काम करता है। ये तो आपको पता होगा ना। अब देखो कि जब फाइव को आप डिवाइड कर रहे हो जीरो, तो अब एक बात समझना कि फाइव का टेबल कितने टाइम्स पढ़ोगे कि जीरो आएगा, फाइव का टेबल्स कितने टाइम पढ़ोगे कि जीरो आएगा। तब तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, कभी फाइव जीरो जा पढ़ के देखे हो? नहीं पढ़े हो ना। तो फाइव जीरो जा मतलब कि कोई भी ऐसा नंबर, दुनिया का कोई भी वेरिएबल या कांस्टेंट नंबर यदि जीरो से मल्टीप्लाई हो रहा है तो पूरा का पूरा वैल्यू आपका जीरो में इंक्लूडेड हो जाता है। ओके, तो यहां पर भी इसी को जीरो आइडेंटिटी के नाम से भी जानते हैं। ओके, तो फाइव का टेबल बताओ कितने टाइम पढ़ोगे कि जीरो आएगा, मतलब फाइव को कितने टाइम मल्टीप्लाई करोगे कि जीरो आएगा। तो मैंने अभी बताया है कि किसी भी नंबर को आप मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो तब आएगा, जैसे फाइव को कर रहे हैं मल्टीप्लाई, तो फाइव को कितने टाइम पढ़ेंगे, जीरो टाइम। क्योंकि मैंने अभी बताया है आपको कि किसी भी नंबर को यदि जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू क्या दे देगा, जीरो दे देगा। मतलब यही मैं यहां करने वाला हूं कि जब फाइव को डिवाइड आप जीरो से कर रहे हो तो जो क्वोशेंट जीरो होगा वो जीरो दे देगा, मतलब पूरा का पूरा कट गया, मतलब एक एग्जैक्ट वैल्यू जीरो ही आया है, एक होल नंबर का स्मॉलेस्ट नंबर ही आया है, लेकिन आया तो है ना।
आया तो है ना जीरो, मतलब इसका कुछ वैल्यू आया। बट इस चीज को देखो कि मैं फाइव को रख रहा हूं बीच में और ये हम हुआ मेरा साइड में जीरो, ये हुआ साइड में मेरा जीरो। तो अब बताना कि जीरो का टेबल कितने, अब बताओ कि मैंने अभी बताया है कि जीरो को किसी से भी मल्टीप्लाई करो, आइदर वेरिएबल और constant, the result is always be zero. But उसी इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि ये जीरो है, उसको आप किस नंबर से मल्टीप्लाई करोगे ये फाइव आएगा। यदि तुम फाइव से भी करोगे तब तो भी ये जीरो देगा ना, तब फिर फिर फाइव बचेगा, फिर फाइव से करोगे फिर जीरो देगा, फिर मतलब कि ये कभी भी खत्म होगा क्या? दुनिया में कहीं से भी घूमकर तुम चले जाओ, पूरे दुनिया घूमकर आ जाओ, लेकिन फिर भी ये प्रोसेस आपका घूम घूम कर आओगे तब भी चलता रहेगा, ये कभी खत्म नहीं होने वाला है। तो इसका वैल्यू कितना भी तुम चार लिख दो, पांच लिख दो, छह लिख दो, सात लिख दो, आना तो उसको जीरो ही है। एज I से, तो यही वजह है कि जब नीचे जीरो होता है तो उसका कोई वैल्यू हम फिक्स नहीं करते, वो कुछ वैल्यू नहीं है। मतलब ये जीरो भी हो सकता है, एक मिनट, ये आपका जीरो भी हो सकता है तब भी जीरो आएगा, वन भी हो सकता है, टू भी, थ्री भी, फोर भी, कुछ भी लिख दो ना यार, कोई वैल्यू नहीं है। मतलब ये फाइव बाई जीरो का कोई एग्जैक्ट वैल्यू है ही नहीं। तो इसको मैं क्या नाम दे दूं, undefined. That is why a fractions denotes as q is not equal to zero. जैसे ही q zero हो गया मतलब गया काम से, फिर वो fraction नहीं है। अब इसके बाद बहुत सारे एग्जांपल्स लेकर मैं दिखाऊंगा। जैसे आपका क्वेश्चन दिखता है ऐसे कि आपको शो करना है कि न्यूमरेटर कौन है, डिनोमिनेटर कौन है, तो आप इजीली बता सकते हो कि जैसे मैं लिख रहा हूं फोर अपॉन फाइव, तो इस फोर अपॉन फाइव में मैं आपसे पूछूं कि बताओ कि न्यूमरेटर कौन होगा, न्यूमरेटर कौन होगा, और इसी में पूछूं मैं डिनोमिनेटर कौन होगा, तो जरा बताना तो क्या होने वाला है। इन दोनों का मतलब है कि जो न्यूमरेटर है वो आपका फोर होगा, चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो, डजेंट मैटर। जो अपर पोर्शन है वो आपका न्यूमरेटर को दिखाएगा और जो लोअर पोर्शन है वो आपका क्या दिखाएगा, डिनोमिनेटर को दिखाएगा। मतलब न्यूमरेटर आपका फोर होने वाला है और डिनोमिनेटर आपका फाइव होने वाला है। <coughs> देखो ये चीज समझ में आया? तो आप अब ये समझ गए हो कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का चक्कर क्या है, fractions क्या है, उसका चक्कर क्या है, सब कुछ इतना तक मेरी बातें कवर हो गई है। अब यहां से आते हैं आगे fractions के बारे में। जैसे ही मैं बात करूंगा तब सबसे पहले आपको दिखेगा क्या, equivalent fraction. Types of fraction में आऊंगा। जब मैं टाइप्स ऑफ fraction में आता हूं तो बहुत सारे टाइप्स है fraction के, उसमें से जो सबसे आगे है मेरे हिसाब से टाइप्स ऑफ fractions की यदि बात करूं बाबू, देखो इस टाइप्स ऑफ fraction में मैं बात करूं तो सबसे पहला जो टाइप आता है मेरे हिसाब से वो होता है आपका इक्विवेलेंट fraction. क्या होता है? Equivalent fraction. अब नाम से ही क्या पता चल रहा है, इक्विवेलेंट मतलब क्या होने वाला है, वैल्यू इक्वल होने वाला है। उसके बाद दूसरा जो आएगा वो आएगा आपका प्रॉपर fraction. प्रॉपर fractions, ठीक है, बहुत सारा fractions होता है इसलिए एस लगाना ही पड़ेगा। फर्स्ट आपका इक्विवेलेंट fractions, दूसरा आपका प्रॉपर fractions, थर्ड जो आ रहा है वो आपका हो जाएगा इसी का जस्ट अपोजिट क्या, इम्प्रॉपर fractions. इम्प्रॉपर fractions देखते जाना जरा ध्यान से देखना, इम्प्रॉपर fractions. उसके बाद जो फोर्थ नंबर आपका आने वाला है वो है आपका, मान लो, मानो नहीं सच में है यार, मिक्स fraction. वो मिक्स fraction भी समझो ना कि इम्प्रॉपर fraction का ही एक पार्ट है, सेम मान लो उसी तरह का। बताऊंगा एक एक चीज, एक एक पार्ट बताऊंगा और अच्छे से कवर करूंगा, बस इत्मीनान से पढ़ते जाना। देखो उसके बाद फिफ्थ नंबर पे जो आ रहा है वो आपका आ रहा है क्या, लाइक fraction. किसी को लाइक करते हो तो उसके बहुत सारे प्रॉपर्टीज को देखते हो ना जी, कि ये है मेरे लायक या नहीं है, वो ही लाइक। और लास्ट जो है वो आपका है अनलाइक fraction. कौन सा? अनलाइक fraction, मतलब उसमें क्वालिटीज तो है लेकिन अनलाइक है, वो पसंद नहीं आया मुझे उसकी क्वालिटीज। सबको सब कुछ पसंद नहीं आ सकता। तो ये छह टाइप आपको fractions में जानने को हैं। ये छह टाइप जानने के बाद समझो fractions का एक बहुत बड़ा पार्ट आपने कवर कर लिया है। क्वेश्चन जानने के बाद आप समझ लो कि ये fractions पे आपका कमांड बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो मैंने फर्स्ट नाम बताया आपका इक्विवेलेंट fractions, फिर बताया मैंने प्रॉपर fractions, फिर improper fractions, mix fractions, like fractions, unlike fractions. ये सिक्स fraction के पार्ट हैं जिसको मैं एक एक करके देखूंगा और अच्छे से देखूंगा। तो अब बताओ, सबसे पहले अभी तक fractions जो भी मैंने बताया है वहां तक में कोई दिक्कत है क्या? fractions के बारे में आप नहीं जाने, अब जान गए ना। ऐसे fractions के बारे में ये बोला जाता है ना कि बस उसको डिनोट कर दो as a whole. As a whole मतलब कि होल का मतलब सब कुछ आ गया उसमें, न्यूमरेटर भी आ गया, डिनोमिनेटर भी आ गया, और भी बहुत सारे पार्ट भी आ गए, सारे मिलकर एक fractions बनाते हैं। सही बात है। लेकिन यहां पर ये बातें मेंशन करना भूल भूल कर दिया जाता है कि वो क्यू जो है आपका डिनोमिनेटर वो जीरो है या नहीं है। कभी भी आपका क्यू जीरो नहीं देगा, अदरवाइज वो fraction है ही नहीं, वो कोई नंबर ही नहीं है।
अनडिफाइंड वैल्यू देने वाला है वो, कुछ भी रख दो वहां पर सब कुछ सही हो जाएगा। That is not fair that. तो इक्विवेलेंट ये सारी चीज आपकी क्लियर हो गई। अब मैं आता हूं सबसे पहले इक्विवेलेंट fractions पे, ठीक है, मजे से पढ़ेंगे। देखो, देखते जाना, ये है आपका इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट fraction. मन लगा के पढ़ो, सब कुछ अच्छा होगा। देखो इक्विवेलेंट fractions की यदि बात करूं तो क्या आपको लग रहा है? बराबर। हमारे देश की जो कल्चर है वो क्या होती है? इक्विवेलेंट होती है, सब जगह सेम होती है, मतलब जहां भी जाओ तुमको इंडियन का जो कल्चर है वो देखने को मिल जाता है। सेम उसी तरह से ही fractions की बात करो तो इसका भी कुछ प्रॉपर्टीज है जो इसको थोड़ा सा अलग बनाता है। जैसे fractions का मतलब ये भी fraction है ना, टू बाई थ्री थ्री लिखा है मैंने, वही fractions है। मैंने फोर अपॉन सिक्स लिखा, ये भी fractions है। बट यदि मैं आपको बोलूं कि इन दोनों fractions में बिल्कुल सिमिलैरिटी है, दोनों सेम है, तब आपको यकीन होगा क्या? हो सकता है, क्योंकि आपको यह पता है कि ये कटेगा, क्योंकि डिविजिबिलिटी रूल आप जाके देखो, डिविजिबिलिटी रूल मैंने 11 तक अच्छे से कवर किया, 30 तक तो मैं कर सकता था, लेकिन उतना यदि करूंगा तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। कभी मैं एक वीडियो लेते आऊंगा यूट्यूब पे, एप्लीकेशन पे, आपका डिविजिबिलिटी रूल आपका 12 से लेके 30 तक का। बट फिलहाल अभी ये समझो कि ये 2 है तो 2 से 2, ये 3 से 3, मतलब क्या है, ये आपस में इक्वल नहीं है क्या? आपस में इक्वल नहीं है, ये भी टू बाई थ्री, ये भी टू बाई थ्री। वही मैं बोलने वाला हूं कि आप fraction, those fractions which, which, which is similar as those fractions which is similar as other fractions. देखो those fractions which is similar, similar मतलब क्या? बराबर। सिमिलर का मतलब होता है क्या? सिंपल सा समझ लो कि सिमिलैरिटी उसमें दिख रही है, मतलब बराबर, बराबर का दिख रहा है, इक्वल दिख रहा है वो। तो those fractions which is similar as other fractions is called, are called are called equivalent fraction. एक बात समझना, किताबी कीड़ा बस बनना नहीं है, अब समझना है इक्विवेलेंट fraction. जो भी चीजें हो रही है यहां पर आपको सामने दिखेगा। जैसे यदि मैं आपसे बोलूं कि बताओ जरा कि एक एग्जांपल लेकर कि मैंने लिखा है two by three, two by three लिखा है और इसका मैंने पूछा कि क्या इसका इक्विवेलेंट fraction, हर fractions का इक्विवेलेंट fraction बन सकता है। जैसे टू बाई थ्री मैंने लिखा तो इसको मैं टू को आगे बढ़ाऊंगा तो टू टू जा फोर, थ्री टू जा सिक्स नहीं हो जाएगा क्या? हो जाएगा ना। ये भी तो आपका टू बाई थ्री दे रहा है, क्योंकि टू से जब इसको डिवाइड करोगे, टू से जब इसको डिवाइड करोगे टू बाई थ्री दे देगा। फिर यदि मैं बोलूं कि यहाँ पे सिक्स लिखा है मैंने और यहाँ पे क्या लिखा है नाइन, देखो तो मैंने सिक्स लिखा और नाइन लिखा, अभी भी आपका क्या टू बाई थ्री नहीं देगा? अरे देगा, बिल्कुल देगा, वो भी आपका इक्वल है। फिर यदि मैं बोलूं आपका एट बाई मैंने लिखा ट्वेल्व, ये भी तो आपका देने वाला है ना, मतलब टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, थ्री थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, सबका आपका वैल्यू जो है वो सिमिलर दे रहा है। मतलब ये जो पूरा का पूरा मैंने बनाया, ये जो मैंने बनाया है वो आपका क्या है, वही तो आपका है इक्विवेलेंट fraction, इक्विवेलेंट fractions. बात समझ में आ रही है? यही चीज तो आपका इक्विवेलेंट fraction है ना। आपका देखो क्वेश्चन कैसे दिया हुआ रहेगा कि ऐसे देखो क्वेश्चन आपका रहेगा कि write, write five equivalent, write five equivalent fractions of four upon five. अब फोर अपॉन फाइव का आपको क्या करना है, पांच इक्विवेलेंट fraction लिखना है। तो आप इसको किस तरीके से दिखाओगे, तो देखो जरा, देखो पांच इक्विवेलेंट fraction लिखना है फोर अपॉन फाइव तक का। सॉल्यूशन में मैं पहले क्या करता हूं, फोर अपॉन फाइव मैंने लिख दिया, और फोर अपॉन फाइव लिखने का मतलब है कि इससे आगे मैं बढ़ता हूं, तो फोर टू ज़ा एट हो गया, फाइव टू ज़ा टेन हो गया, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो गया, और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन हो गया, फोर फोर ज़ा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन हो गया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी हो गया, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी हो गया, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी हो गया। खिलौना है ये।
फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर हो गया और फाइव सिक्स जा थर्टी हो गया। देखो तो सारे के सारे, एक आपके दो से डिविजिबल वाले हैं, एक आपके तीन से। ये किससे डिविजिबल करोगे? देखो ये आपके दो से डिविजिबल वाले हैं, क्योंकि दो से जब दोनों को डिवाइड करोगे फोर अपॉइंट फाइव आएगा। ये आपके थ्री से डिविजिबल वाले हैं, ठीक है, ये आपके थ्री से डिविजिबल वाले हैं, ये आपके फोर से डिविजिबल वाले हैं। फोर से जब दोनों को डिवाइड करोगे फोर अपॉइंट फाइव आएगा। ये आपके फाइव से डिविजिबल वाले हैं और ये आपके सिक्स से डिविजिबल वाले हैं। एक बात यहां पे गौर किए, एक बात तुम लोग यहां पे गौर करना, आगे रेशनल नंबर में काम देगा जब मैं रेशनल नंबर पढ़ाऊंगा तो, कि आपसे पूछ रहा है फाइव, लेकिन मैं कंटिन्यू भी कर रहा हूं तो डिवाइड कर रहे हैं किससे, सिक्स तक जाके। तो यही आपको समझना है कि आगे जाकर आपको पूछा जाता है रेशनल नंबर में कि find an rational number between this and this, मतलब कि दो नंबर के बीच में आपको रेशनल नंबर निकालने होते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होता है ना कि जितना भी नंबर आपसे पूछा जा रहा है उसमें एक प्लस करते हैं ड्यू टू दिस रीजन, क्योंकि मैंने अभी बोला आपको फोर अपॉइंट फाइव का निकालना है, तो फोर अपॉइंट फाइव का फाइव fractions हमको निकालना है इक्विवेलेंट का, तो मैं सिक्स तक लेके जाऊंगा, यही सिक्स तक। बात समझ में आ रही है? वो मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया, ये बात क्लियर हो गई। चलो एक अच्छा वाला क्वेश्चन लेके देखते हैं। देखो तो जरा देखना, राइट अ fraction, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, देखो, write an equivalent fractions of, write an equivalent fractions of six upon seven. देखना क्वेश्चन ध्यान से समझना, खाली क्या मैं बोलना चाह रहा हूं और कैसे एग्जाम में आपके क्वेश्चन दिखेंगे। Write an equivalent fractions of six by seven as denominator, as denominator forty two. अब जरा आना लाइन पे, मैंने ये बोला है कि आपको सिक्स बाई सेवन का एक fractions लेकर एक इक्विवेलेंट fraction इसका बताना है जिसका डिनोमिनेटर आपका 42 होना चाहिए, यही आपका बोला जा रहा है। तो देखो कहना ये चाह रहा है क्वेश्चन में, देखना तो जरा, देखो कि सिक्स बाई सेवन चलो आपका लिखा हुआ है, लिखा हुआ है, मैंने भी लिख दिया। इस सिक्स बाई सेवन को कुछ ऐसा कमाल कर दो, कुछ ऐसा धमाल कर दो कि ये सेवन अब सेवन ना रहकर क्या हो जाए, फोर्टी टू बदल जाए। तो चलो ठीक है, एक चीज तो समझो, आगे मैं उसी चीज पे जोड़ दूंगा कि सेवन जितना आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, इक्विवेलेंट fractions का मतलब ये हुआ कि जितना आप न्यूमरेटर में डिवाइड या मल्टीप्लाई कर रहे हो उतना ही आपको डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई या डिवाइड करना, ये बात गांठ मान लो। <coughs> देखो कि मैं यदि फोर बाई फाइव लिख रहा हूं तो ये फोर बाई फाइव इक्विवेलेंट तब रहेगा आगे जाके जब मैं ऊपर भी सेम से और नीचे भी नीचे भी सेम से मल्टीप्लाई करूंगा। यदि ऊपर मैंने x से मल्टीप्लाई किया है तो जरूरी नहीं कि नीचे आपको टू से करना पड़ेगा, नहीं, जितना ऊपर उतना नीचे। ये चीज ध्यान देना कि एक इक्विवेलेंट fraction में सबसे जानने वाली जरूरी बात यह होती है कि जो भी आपका न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर है तब तक सिमिलर है जब तक कि आप उसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सेम नंबर से डिवाइड या मल्टीप्लाई कर रहे हो। यदि नहीं कर रहे हो, एक भी यदि गलत उल्टा पुल्टा हो गया तो फिर आपका इक्विवेलेंट fraction नहीं होगा, वो बेकार हो जाएगा फिर। तो देखो, तो सिक्स बाई सेवन, अब बताओ कि आपको लाना है सेवन को कितना, फोर्टी टू। सेवन को कितना लाना है, फोर्टी टू। सेवन का टेबल कितने बार पढ़ोगे फोर्टी टू आने वाला है। सेवन का टेबल कितने बार पढ़ोगे कि फोर्टी टू आएगा? तो आप बोलोगे सेवन वन जा सेवन, टेबल जिसको नहीं आता उसके लिए सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी एट, थर्टी फाइव, फिर फोर्टी टू, यानी कि सिक्स टाइम में आपका आया ये सिक्स टाइम में। तो as I say that if you multiply by six in this seven then you definitely multiply by six as in numerator. मतलब कि जो आप मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर में कर रहे हो <coughs> वही मल्टीप्लाई आप न्यूमरेटर में भी करोगे, तभी जाकर ये सिमिलर fraction इक्विवेलेंट fraction होने वाला है। मतलब ये जो वैल्यू आएगा आपका थर्टी सिक्स, सिक्स जा कितना होता है थर्टी सिक्स, और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, देखो तो फोर्टी टू आ गया। मतलब ये जो आपका वैल्यू आया है, देखो जरा, मतलब ये जो आपका वैल्यू आया है ना वही आपका क्या है, सिमिलर fractions है। देखो ये चीज समझना है, ये चीज।
एक क्वेश्चन दूं आपको, हो जाए क्वेश्चन। चलो देखो, तो धमाकेदार क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। चलो एक क्वेश्चन मैं देता हूं। इतना जानो बाबू कि आपको जो भी मैं पढ़ा रहा हूं ना, यहां पर कोई रूटीन नहीं है कि चलो ये मैंने पहले से ही लिखा हुआ है, आपको सिर्फ यहां पर आकर बोल रहा हूं कि हाँ ये देखो ये ऐसे, वो नहीं है। यहाँ पे आपको जो दिखेगा कंटेंट सब मेरे सामने आपको दिखने वाला है, ठीक है। तो बस जुड़े रहो, जो भी पढ़ाऊंगा आपके सामने पढ़ाऊंगा, ना कॉपी होगा ना किसी बुक का होगा, जो भी कॉन्सेप्ट होगा सारा मेरा होगा। हाँ, क्वेश्चंस भले ही आपके बुक के होंगे, आपके हो सकता है प्रीवियस ईयर पेपर्स होंगे, तो वो टेंशन नहीं, बट जो कॉन्सेप्ट मैं देने वाला हूं वो धमाकेदार कॉन्सेप्ट होगा और वो मेरा खुद का होगा, ठीक है। बस जुड़े रहो यहां। देखो, जैसे मैं बोलूं आपसे एक क्वेश्चन लेकर कि write write an equivalent, write an equivalent fractions of, equivalent fractions of five up minus, चलो माइनस लगा देता हूं, देखो minus six upon six upon eleven with numerator, with numerator fifty four, ठीक है। देखो चलो देखते हैं क्वेश्चन, तो जो भी है I know कि अच्छा क्वेश्चन है। ये सारे आपके फर्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन दिखेंगे, मजा आएगा बनाने में। देखो कि पहले लिखा हुआ क्या आपका माइनस आपका दिख गया, डरना नहीं है माइनस से, बिल्कुल डटे रहना है। देखो तो मैं ये माइनस सिक्स बाई इलेवन लिखने का मतलब क्या है कि मल्टीप्लाई इसको करूंगा किससे, सेम न्यूमरेटर और सेम डिनोमिनेटर से। ये बात तो आप कंफर्म कर ही लो कि आपको सेम सेम से ही मल्टीप्लाई करना है fraction में, चाहे वो न्यूमरेटर हो चाहे डिनोमिनेटर में, तभी वो इक्विवेलेंट fraction आपका आने वाला है। तो ठीक है, सिक्स का टेबल बताओ कितने बार पढ़ोगे कि फिफ्टी फोर आएगा, तो बताओ सिक्स एट जा फोर्टी एट, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, यानी कि यहां आपका नाइन होने वाला है, तो नीचे भी क्या करोगे आप, नाइन नहीं करोगे, बिल्कुल करोगे, ये नाइन नीचे भी रहने वाले हैं। तो ओवरऑल ये आ गया आपका माइनस फिफ्टी फोर और नीचे कितना आ गया आपका नाइनटी नाइन। यही आपका इक्विवेलेंट fractions हो गया, यही आपका एक इक्विवेलेंट fraction हो गया। बात समझ में आ रही है, मजा आ रहा है ना? बस यही आपका इक्विवेलेंट fractions होता है ओवरऑल। यदि एक और क्वेश्चन मैं लेकर देखूं आपको, चलो एक और क्वेश्चन मजेदार मजेदार, write an equivalent, write an equivalent fractions of minus four upon nine as denominator is minus seventy two. Yes, ये जरा समझो, इस क्वेश्चन को समझना ध्यान से। मैंने इंटीजर्स पढ़ा दिया था ना, इंटीजर्स में मैंने दो बातें सिर्फ आपको बताई थी कि कितना फॉलो करना, कि जब प्रोडक्ट का केस आए तो सेम सिंबल आपका पॉजिटिव रिजल्ट देता है और डिफरेंट सिंबल आपका निगेटिव रिजल्ट देता है। मतलब यहां पर यह समझो कि ये जो माइनस फोर बाई नाइन है बाबू, क्या लिखा हुआ है, माइनस फोर अपॉन नाइन, ठीक है। आपको लाना क्या है पहले ध्यान से देखना, माइनस सेवेंटी टू लाना। अब देखो यहां पे आपका क्या है, प्लस है ना, और आपको लाना है कितना, माइनस सेवेंटी टू, मतलब जो मल्टीप्लाई होगा वो, अब देखना ध्यान से, बस थोड़ा सा ध्यान लगा देना कि नाइन का टेबल कितने बार पढ़ोगे कि सेवेंटी टू आएगा। तो आप बोलोगे सिंपल सा बात है कि नाइन एट जा सेवेंटी टू होता है, चलो एट, क्या आपका माइनस सेवेंटी टू आया? नहीं आया ना, ये तो माइनस सेवेंटी टू आया नहीं। तब यहां पर आप अप्लाई करोगे क्या, माइनस, तब आएगा आपका माइनस सेवेंटी टू। तो माइनस एट से यदि नीचे मल्टीप्लाई कर रहे हो तो माइनस एट से ऊपर भी तो करना पड़ेगा ना, अरे करना पड़ेगा जी। तो अब जो ये आंसर आने वाला है आपका क्या आने वाला है, माइनस माइनस, मैंने बताया था सेम सिंबल जो होता है आपका पॉजिटिव रिजल्ट, देख, देख रहे हो सारा चैप्टर एक दूसरे से क्या है, कॉम्बाइंड है, कि पहले नहीं पढ़ोगे तो दूसरा गड़बड़ा जाएगा। तो माइनस माइनस आपका प्लस, यानी कि प्लस थर्टी टू ये हो जाएगा, और नीचे क्या आपका plus minus minus different symbol आपका निगेटिव रिजल्ट देता है, तो माइनस यानी कि माइनस सेवेंटी टू आ गया। ओवरऑल जो ये रिजल्ट आया है वो क्या आया है, वो ये आया है कि जो इसका वैल्यू होगा, डिनोमिनेटर आपको माइनस सेवेंटी टू दिखाना है ना, तो एक मिनट समझो बात को, देखो प्लस माइनस, अब अब, अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, एक एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए चाहे डिनोमिनेटर नीचे हो चाहे ऊपर हो, हमेशा प्रायोरिटी किसको देंगे, ऊपर वाले को, ठीक है। ये आपका देखो डिनोमिनेटर 72। आप बोलोगे सर डिनोमिनेटर आपको 72 माइनस बोला था कि, लेकिन आपने बीच में रखा है क्यों? लेकिन ये एक बात समझो कि आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए जब पढ़े होगे क्लास सिक्स में कि स्टैंडर्ड फॉर्म में किसी को लिखने का मतलब है कि उसमें डिनोमिनेटर चाहे प्लस हो या माइनस हो, यदि माइनस भी है डिनोमिनेटर तब भी आपको जो माइनस का सिंबल देना है वो आपका बीच में ही या फिर न्यूमरेटर के साथ देना है। तो ये आपका शो हो गया क्या, माइनस सेवेंटी टू ऑन डिनोमिनेटर। ये बात समझ में आ गई। तो आज मेरी बात सिर्फ इक्विवेलेंट fractions पे, एक एक टाइप को पढ़ेंगे, मजे से पढ़ेंगे और बिल्कुल इत्मीनान से पढ़ेंगे, कोई भी जल्दीबाजी नहीं, क्योंकि आपके सामने पूरा अभी साल पड़ा हुआ है। यदि आपने एग्जाम्स के लिए अच्छे से कवर करें, मैं सिर्फ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बोल रहा हूं, आगे जाकर यदि आप नवोदय, सिमुलतला, नेतरहाट ये सब भी यदि करना चाह रहे हो, सैनिक करना चाह रहे हो, तो यहां से आपके कंटेंट्स बिल्कुल उसके लिए भी होंगे। लंबी चलेगी क्लासेस, डजेंट मैटर, बट जो भी सीखोगे एकदम मतलब समझ, समझ लो कि सॉलिड रूप से सीखने वाले हो। तो आज की क्लास मेरे यहीं तक, फिर से जुड़ते हैं एक नए फ्लो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो और देखते रहो Veduauraa smart learning. Thank you so much for join this class.